नमस्कार बच्चों, मैं जितेंद्र कुमार शर्मा और मेरे साथ आप पढ़ रहे हैं कक्षा 10 के लिए हमारी पाठ्य पुस्तक आर्थिक विकास की समझ। बच्चों, अध्याय संख्या पाँच यानी कि जिसका की नाम है उपभोक्ता अधिकार, हम शुरू कर चुके थे। अब तक हमने तीन भागों का अध्ययन कर लिया, जहां हमने ये समझने की कोशिश की कि उपभोक्ता की बाजार में स्थिति क्या है, कैसे उसका शोषण किया जाता है, चाहे वो आर्थिक रूप से हो, चाहे वो मानसिक हो या फिर शारीरिक हो। इन सबको लेकर के हमने भाग संख्या एक में चर्चा की। भाग संख्या दो में हमने ये देखा कि कैसे जो उपभोक्ता है उसको हम ये कहें कि उसको अधिकार दिलाने के लिए जो उपभोक्ता आंदोलन किए गए थे उनकी रूपरेखा कैसे बनी। यहाँ हमने बात की थी जो हमारा उपभोक्ता अधिकार, उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ छियासी है उसकी, साथ ही साथ हमने देखा था उपभोक्ता इंटरनेशनल उन्नीस सौ पिचासी के बारे में, जहां हमने ये समझा कि ये जो संस्थान है वो आज सौ से भी ज़्यादा कंट्रीज में वर्क कर रहा है और लगभग दो सौ से ज़्यादा संस्थान इससे जुड़े हुए हैं। फिर हमने बात की हमारे भाग संख्या तीन की, जहां हमने ये समझने की कोशिश की कि उपभोक्ता को मेजरली यानी मुख्य रूप से कौन सा अधिकार प्राप्त है, जो हमें यह समझ आया कि वहां है सुरक्षित रहने का अधिकार, यानी उत्पादक द्वारा बनाई गई किसी भी वस्तु का उपभोग करते समय उपभोक्ता का यह अधिकार है कि वह उसका सुरक्षित उपभोग कर सके। उस उत्पादक द्वारा बनाई गई किसी भी वस्तु से उपभोक्ता को किसी प्रकार की हानि ना हो। यहाँ पर प्रेशर कुकर का एग्जाम्पल हमने ले लिया था, रेजी का एग्जाम्पल हमने देख लिया था। इन सबको लेने के बाद में हम इस निष्कर्ष पर पहुंचे थे कि उपभोक्ता को कुछ ना कुछ अधिकार प्राप्त हैं। इनको लेकर के हमने ये भी चर्चा की थी कि कैसे जो ऑब्जर्वेशन करने वाले संस्थान हैं उनकी लापरवाही के कारण आज भी बाजार में हमें कम गुणवत्ता वाली वस्तु देखने को मिल जाती है। बच्चों, आज हम शुरू करेंगे हमारा भाग संख्या चार, जहां पर हम ये देखेंगे कि वस्तु और सेवाओं के बारे में इतने सारे नियम और कायदे कानून बनाए गए हैं कि भाई दवाएं बनाते समय आप ये ये चीजों का फॉलो करेंगे, पांडाल बनाते समय आप इन इन बातों को फॉलो करेंगे, इन नियमों का पालन करेंगे। तो इन सब वस्तुओं और सेवाओं के बारे में जो जानकारी है वो कौन कौन सी है, यानी कौन कौन सी ऐसी जानकारी है जो उत्पादक को अपने उत्पाद पर मेंशन करनी होगी, इन सबको लेकर के आज के भाग में हम चर्चा करने वाले हैं। बच्चों, साथ ही साथ हम एक नजर डालेंगे आरटीआई यानी सूचना के अधिकार, राइट टू इंफॉर्मेशन पर भी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कक्षा। देखो बच्चों, यहाँ कुछ प्रोडक्ट्स आपको दिख रहे हैं, दूध की बोतल हो, बटर हो, कई सारे प्रकार के प्रोडक्ट्स हैं जो हम रोजाना यूज करते हैं। इन प्रोडक्ट्स को जब हम खरीदते हैं तो ये पूरी तरह से भरे हुए होते हैं, इनके पैकेट्स, इंफॉर्मेशन छोटे-छोटे अक्षरों में, बड़े-बड़े अक्षरों में काफ़ी सारा कुछ इन पे लिखा होता है, ब्रांड नेम होता है, इसके अंदर क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स हमने डाले हैं वो सब चीज़ें होंगी, उत्पादन की तिथि होगी, यहाँ पे ये देखा जाएगा लास्ट कब तक हम इसको उपभोग कर सकते हैं, ये सब चीज़ें एमआरपी हो, वेट हो, ये मेंशन की होती है, की होती है ना। ऐसा क्यों किया जाता है? क्या ये हमें जानकारी देने के लिए किया जाता है? क्या इसके रिगार्डिंग कुछ नियम बने हुए हैं? तो चलिए इस पे नजर डालते हैं। देखो बच्चों, वस्तु और सेवाओं के बारे में जो जानकारी की अगर हम बात करें तो जब आप कोई वस्तु खरीदेंगे तो उसके पैकेट पर कुछ खास जानकारियां पाएंगे। ये जानकारियां उस वस्तु के अवयव यानी इसके अंदर क्या-क्या डाला गया है, किस चीज से ये निर्मित की गई है, मूल्य, बैच संख्या, निर्माण की तारीख, खराब होने की अंतिम तिथि और वस्तु बनाने वाले के पते के बारे में होती है। यानी ये सारी मेजर थिंग्स हैं जो हमें कॉमनली हर पैकेट्स पे अवेलेबल होती हैं और ये होनी भी चाहिए। बच्चों, जब हम कोई दवा खरीदते हैं तो उस दवा की जब हम बात करें तो उसके उचित प्रयोग के बारे में निर्देश दिया होता है और उस दवा के प्रयोग के अन्य प्रभावों और खतरों से संबंधित जानकारी हम प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ हम ये देखते हैं जब हम वस्त्र खरीदेंगे तो वहां पे धुलाई संबंधित निर्देश हमें देखने को मिलेंगे, किस टेम्परेचर पे धोना है, मशीन से वॉशेबल है कि नहीं, हैंड वॉशेबल है कि नहीं, ड्राई क्लीन हो सकती है, ये सब चीज़ें वहाँ हमें मेंशन होती हैं, दिखती हैं। ठीक है, यानी हम ये देखते हैं अलग-अलग उत्पाद पर उसको लेकर के, उसके उपभोग को लेकर के अलग-अलग सूचनाएं हमें देखने को मिलती हैं। आखिर ऐसे नियम क्यों बनाए गए कि वस्तु बनाने वाले को ये सारी जानकारियां देनी पड़ती हैं? ऐसे नियम क्यों बनाए गए? भाई जो व्यक्ति वस्तु खरीद रहा है, मैं कपड़े खरीद रहा हूं, तो मेरे लिए ये जानना क्यों जरूरी है कि भाई इसको कहाँ वॉश किया जा सकता है, इसको ड्राई क्लीन करना कंपलसरी है या इसको टेम्परेचर पे क-, ये ड्राई क्लीन होगा, या फिर हम ये देखें ये वॉशेबल है कि नहीं, आयरन कर सकते हैं कि नहीं, ये सब चीज़ें जानना क्यों जरूरी है? ऐसा प्रश्न हमारे दिमाग में भी आ चुका है। तो चलिए इसका उत्तर जानते हैं। देखिए ऐसी सूचनाएं होती क्यों हैं? पहला कारण जो सबसे मेजर है वो हमने पढ़ा भी था, पिछले पार्ट्स में देखा था, सूचना पाने का अधिकार, यानी सुरक्षित रहने का अधिकार तो है ही, उसके साथ साथ हमें सूचना पाने का अधिकार भी है एज ए उपभोक्ता। अगर हम एक उपभोक्ता हैं तो हमें इस प्रकार की सूचना पाने का पूरा पूरा अधिकार है। जो वस्तु हम खरीद रहे हैं, जो उत्पाद हम खरीद रहे हैं, जिस उत्पाद का हम यूज करने वाले हैं, उससे जुड़ी हुई सारी ये सूचनाएं हमें मिलनी ही चाहिए। साथ ही साथ देखिए, लिखित अनुसार वस्तु ना होने पर मुआवजे का दावा भी किया जा सकता है, इसलिए ये सूचनाएं मेंशन की जाती हैं। हमने कह दिया भाई इसमें केसर युक्त है, ये चीजें हम ला रहे हैं कुछ चीज वो केसर युक्त है, अब उसमें केसर का क्या भी नहीं, ठीक है, यानी उसमें कुछ भी नहीं है ऐसा, तो हम उसकी लिखित अनुसार अगर वस्तु नहीं मिलने पर हम मुआवजे का दावा कर सकते हैं। साथ ही साथ देखिए एमआरपी, उत्पादन तिथि हो, एक्सपायरी तिथि हो, या फिर उसमें इंटीग्रेंट्स कौन-कौन से, कौन-कौन से अवयव हैं, ये सारी जानकारी होना बहुत ही जरूरी है ताकि हमें ये पता चले कि जो प्रोडक्ट हम खरीद रहे हैं वो कब का बना हुआ है, कब तक हम उसको यूज कर सकते हैं, उसकी जो मैक्सिमम रिटेल प्राइस है यानी अधिकतम उसका मूल्य क्या है वो हमें पता होना चाहिए, और इसमें कौन-कौन से अवयव डाले गए हैं वो हमें पता होना चाहिए। आपने देखा होगा कई पैकेट्स पे ग्रीन सैंपल दिखता है, एक बॉक्स होता है उसके अंदर एक ग्रीन डॉट दिखता है, दिखता है कई पैकेट्स में यही डॉट हमें दिखता है, वो रेड कलर का होता है। ये क्यों मेंशन होता है भाई? यहाँ हम कह सकते हैं कि जो ग्रीन कलर का है उसमें सारे वेजिटेरियन चीज़ें इंटीग्रेंट्स हैं, और अगर जो रेड है उसमें कहीं ना कहीं कोई नॉन वेजिटेरियन है इंटीग्रेंट्स ऐड किया गया। तो ये छोटी छोटी बातें हैं बच्चों जो हमें पता होनी चाहिए, ये सूचनाएं हमारे पास होनी चाहिए क्योंकि हमें सूचना पाने का अधिकार है एक उपभोक्ता के रूप में। चलिए आगे बात करें हम इसी बारे में, तो देखिए यह इसलिए कि उपभोक्ता जिन वस्तुओं और सेवाओं को खरीदता है उसके बारे में उसे सूचना पाने का पूरा अधिकार है। तब उपभोक्ता वस्तु की किसी भी प्रकार की खराबी होने पर शिकायत कर सकता है। देखा आपने भाई, सूचना पाने का अधिकार उस प्रकार लिखित जैसी नहीं होने पर हम क्या कर सकते हैं, दावा कर सकते हैं, मुआवजा पाने या वस्तु बदलने की मांग भी वो कर सकता है। भाई आपने कहा था इसमें ये चीज होनी चाहिए, ये है ही नहीं, तो आप इसको चेंज कीजिए। अगर आप चेंज नहीं करेंगे तो मैं कंप्लेन करूंगा, कंप्लेन करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, मुआवजा मिलेगा। तो यहां हम देख पा रहे हैं एक उपभोक्ता के रूप में अगर उपभोक्ता अपने अधिकारों को जान लेता है तो उसके साथ शोषण नहीं होगा, ये कंफर्म है, है ना। भाई हमें ये पता है कि हमारे साथ ये गलती करेगा कोई, ये विक्रेता हमारे साथ ऐसी चीटिंग करेगा तो हम ऐसा दावा पेश कर सकते हैं, ऐसे मुआवजा हमें मिलेगा, हम उसके खिलाफ कंप्लेन कर सकते हैं, तो वो क्यों करेगा, ठीक है ना। इसके बाद में हम आगे देखें तो देखिए उदाहरण के लिए यदि हम एक उत्पाद खरीदते हैं और उसके खराब होने की अंतिम तिथि के पहले ही वह खराब हो जाता है तो हम उसे बदलने के बारे में कह सकते हैं। छोटा सा एग्जाम्पल ले लो भाई, दूध का पैकेट आता है ना, पैकेट दूध, तो इस दूध के पैकेट की अगर हम बात करेंगे तो उस पर उत्पादन तिथि और अंतिम उपभोग तिथि लिखी होती है। उस तिथि से पहले अगर दूध खराब हो जाता है ना तो उसे बदलने के लिए हम दुकानदार से कह सकते हैं और दुकानदार को वो बदलना ही पड़ता है। यदि वस्तु खराब होने की अंतिम समय सीमा उस पर नहीं छपी है तब विनिर्माता दुकानदार पर आरोप लगा देगा और अपनी जिम्मेदारी नहीं मानेगा। भाई मैं कैसे मान लूं, दूध के पैकेट पे देखा आज की डेट मेंशन थी, भाई आज ये खराब हो जाएगा, ठीक है, तो हम गए आज वही वो खराब हो गया, या कल हमने पहले ही लिया था और वो पहले ही खराब हो गया, तो हम जा सकते हैं, दावा कर सकते हैं कि भाई ये कल तक के लिए उपयोगी था पर ये तो खराब हो गया, तो आप इसे चेंज कीजिए। अगर ये एक्सपायरी डेट या मेंशन नहीं होगी तो जो विक्रेता है या निर्माता दुकानदार है वो क्या करेगा, वो मना कर देगा कि भाई मैं क्या करूं, यहां कहीं मेंशन ही नहीं है भाई कब तक यूज कर सकते हैं, इसको तो मैं रिप्लेस नहीं कर सकता, ठीक है। इसलिए ये सूचनाएं लिखी होती है बच्चों। साथ ही साथ देखिए यदि लोग अंतिम तिथि समाप्त हो गई दवाओं को बेचते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। जो अगर दवाओं की हम बात करें तो भाई इन दवाओं का भी एक एक्सपायरी पीरियड होता है, उसके बाद की अगर हम दवाएं लेते हैं तो वो रिएक्शंस करती हैं और हमें कई सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो अगर इस अंतिम तिथि समाप्त होने के बाद की दवाओं को कोई बेच रहा है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। इसलिए ये सारी चीज़ें मेंशन की जाती हैं। हमें कैसे पता चलेगा भाई दवाई कब तक के लिए उपयोगी है, वो हम डेट देख पाएंगे तभी होगा ना। इसके अलावा देखिए इसी तरह से यदि कोई व्यक्ति मुद्रित मूल्य से अधिक मूल्य पर वस्तु बेचता है तो उसका भी विरोध और शिकायत की जा सकती है। अब ये मुद्रित अधिकतम मूल्य होता क्या है, देखिए यह अधिकतम मूल्य आरपी के द्वारा अंकित किया जाता है। वस्तुतः उपभोक्ता विक्रेता से अधिकतम खुदरा मूल्य से कम दाम पर वस्तु देने के लिए मोल भाव कर सकते हैं। भाई एक देखो एमआरपी कितना है, एक थिंक है एमआरपी, जब हमने देखा तो एमआरपी वहां पर वन एटी रुपीज है, ओके, रुपीज वन एटी, ओके। तो हम क्या कर सकते हैं, इससे ज्यादा पैसा तो हमें देना ही नहीं है, मैक्सिमम रिटेल प्राइस यही है, अधिकतम खुदरा मूल्य यही है, इतना तो आप विक्रेता ले सकता है आपसे। इससे ऊपर यानी कि अगर वो हमसे रुपीज वन एटी वन भी आस्क कर रहा है तो वो क्या है, गलत है, हम उसका विरोध कर सकते हैं, कंप्लेन कर सकते हैं। पर ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी है, या हम कहें कि ये हमारा अधिकार ही है कि हम इस पे तोल भाव कर सकते हैं, मोल भाव कर सकते हैं। भाई यार कुछ तो कम करो, फाइव रुपीज़ का डिस्काउंट तो दो, वन परसेंट दो, टू परसेंट कुछ तो करो, वन सेवेंटी दे दूँ क्या, ये सब चीज़ें हम कर सकते हैं। यानी एमआरपी पर हम क्या कर सकते हैं, मोल भाव कर सकते हैं। अब वो आपके व्यवहार पे डिपेंड करता है, दुकानदार से आपके कैसे टर्म्स हैं उस पर डिपेंड करता है वो आपको डिस्काउंट देता है या फिर नहीं देता, पर वो इस एमआरपी से अधिकतम मूल्य आपसे नहीं ले सकता है। ठीक है, तो ऐसे राइट्स बनाए गए हैं बच्चों जिसके द्वारा अगर हमें नॉलेज हो तो हमारा उपभोक्ता के रूप में शोषण करना असंभव सा हो जाएगा। भाई हमें पता है एक्सपायरी है, नहीं लेंगे, ठीक है, नहीं लिया, एक्सपायरी किसी चीज थिंग दे दी, हम उसकी कंप्लेन करके मुआवजा ले सकते हैं। अगर वो एक्सपायरी होने से पहले ही वो खराब हो गई, वो नहीं बदल रहा, तो हम कंप्लेन कर सकते हैं। इस प्रकार कई सारे ऐसे छोटे-छोटे रूल्स हैं जिनको हमें फॉलो करना चाहिए उपभोक्ता के रूप में और हमारे शोषण को होने से बचाना चाहिए। देखो बच्चों, इसके बाद में अगर हम बात करें, जैसा कि टॉपिक के स्टार्ट में हमने बात करी थी कि जो सूचना पाने का अधिकार है वो है क्या, कब स्टेबल हुआ, इसकी जरूरत क्यों पड़ी, इन सब की बातों की चर्चा अब हम करने वाले हैं। तो देखिए, अगर हम आरटीआई, राइट टू इंफॉर्मेशन, सूचना के अधिकार की बात करते हैं तो कई सारे प्रश्न हमारे सामने निकल करके आते हैं। जैसे आरटीआई की बात करें तो ये कब आया, स्टेबल कब हुआ, इसकी जरूरत क्यों पड़ी और इसकी वर्तमान स्थिति कैसी है, इन बिंदुओं पर हम चर्चा कर सकते हैं। तो देखो बच्चों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सन 2005 में अक्टूबर की। सन 2005 के अक्टूबर में भारत सरकार ने एक कानून लागू किया जो राइट टू इंफॉर्मेशन यानी आरटीआई या सूचना पाने का अधिकार के नाम से जाना जाता है। तो अगर सन 2005 की हम बात कर रहे हैं तो अक्टूबर में भारत सरकार के द्वारा स्टेबल किया गया आरटीआई, और यह अपने नागरिकों को सरकारी विभागों के कार्यकलापों की सारी सूचनाएं पाने के अधिकार को सुनिश्चित करता है। देखिए यहाँ बुक में मेंशन है सारी सूचनाएं, पर कुछ केसेस ऐसे हैं जो राष्ट्र के हित को बाधित कर सकती हैं, उन सूचनाओं को यहाँ इग्नोरेबल किया गया है, वो सूचनाएं आप नहीं ले सकते। जैसे रिलेट करके आर्मी से संबंधित कोई सूचना हमें पानी है कि भाई कौन कौन से वेपन्स हैं, ऐसी चीजें, तो ये सारी सूचनाएं हमें इग्नोरेबल हैं, ये सूचनाएं हमें नहीं मिलेंगी। जिनमें कहीं ना कहीं राष्ट्र का हित प्रभावित होता है वो सूचनाएं देने के लिए विभाग बाधित नहीं है। अदरवाइज आप किसी भी सरकारी डिपार्टमेंट से किसी भी प्रकार की कोई भी सूचना पाने का अधिकार रखते हैं, और यह अधिकार दिया है हमें आरटीआई ने, जो स्टेबल हुआ था अक्टूबर 2005 में इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। बच्चों इसके साथ साथ देखिए हम कुछ प्रश्नों पर बातें करेंगे और हम ये देखने, ये समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे उत-, उप-, जो उत्पादक है वो उपभोक्ता के साथ बातें करता है या हम कहें शोषण करने की कोशिश करते हैं। देखिए जब हम वस्तुएं खरीदते हैं तो पाते हैं कि कभी-कभी पैकेट पर छपे मूल्य से अधिक या कम मूल्य लिया जाता है। इसके संभावित कारणों पर बात करें, क्या उपभोक्ता समूह इस मामले में कुछ कर सकते हैं, चर्चा करें। तो देखिए हो सकता है कम मूल्य लेता है कोई दुकानदार, कोई एमआरपी से ज्यादा मूल्य ले रहा है, ऐसी स्थिति आ जाती है। तो क्या इनके जो कारण है वो क्या-क्या कारण है और इनमें जो उपभोक्ता समूह है, जो उपभोक्ता दल है, उनका क्या रोल हो सकता है, इन सब पर हम विस्तार से समझ बनाते हैं। तो देखो बच्चों, ये सही है कि कई बार विक्रेता मुद्रित मूल्य यानी जो एमआरपी है, मुद्रित मूल्य कौन सा, मैक्सिमम रिटेल प्राइस यानी अधिकतम खुदरा मूल्य है, उससे कम या अधिक पर जो माल बेचते हैं, ठीक है, उसके कई कारण हो सकते हैं। कई बार ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए निर्माता अपना लाभ कम कर देते हैं, ठीक है, यानी वो डिस्काउंट, जिस शब्द का यूज हम करेंगे डिस्काउंट दे देते हैं तो ग्राहक ज्यादा आकर्षित होते हैं, क्योंकि हमारे माइंड को डाइवर्ट करती है उपभोक्ता के रूप में। एक तो फ्री, एक तो फ्री ऐसा वर्ड है जो हमें बहुत ही इंप्रेसिव करता है एज ए कंज्यूमर, हम एक उप-, उपभोक्ता के रूप में ये शब्द हमें बहुत आकर्षित करता है। और एक होता है डिस्काउंट, इतना परसेंट छूट है भाई, इतना परसेंट डिस्काउंट है, वो दोनों वर्ड्स हमें आकर्षित करते हैं। साथ ही साथ हम ये देखते हैं कम कीमत पर उसे बेचते रहते हैं, लेकिन जब निर्माता कम कीमत पर बेचते हैं तो मिलावटी नकली सामान की संभावना बढ़ जाती है। भाई नाइकी का शूज लेने गए हम, ठीक है, नाइकी का शूज लेने गए हैं हम, तो वहां हम क्या देख रहे हैं कि जो ओरिजिनल शूज है, ब्रांडेड शूज है, उसकी प्राइस है लगभग सेवनटीन थाउजेंड, ठीक है, इतने महंगे भी आते हैं ना, है ना। तो हमने देखा सेवनटीन थाउजेंड पर उसकी फर्स्ट कॉपी हमें मार्केट में फाइव थाउजेंड की मिल रही है। तो हम क्या समझ सकते हैं, या दो कारण हो सकते हैं, या तो ये फर्स्ट कॉपी नहीं है, मतलब हम ये कह पा रहे हैं, या तो ये ओरिजिनल हो सकता है बट कंपनी किसी ऑफर में डिस्काउंट चला रखा है कंपनी ने तो हमें प्राइस में मिल रहा है, या फिर ये डुप्लीकेट आइटम है, नकली सामान है, मिलावटी हो सकता है, ये हम कहें ओरिजिनल नहीं है। तो ये सब कारण हो सकते हैं जिसके कारण हम ये देखते हैं कि विक्रेता अपने सामान को अंकित मूल्य या उससे कम मूल्य पर बेच रहे हैं, ठीक है। कई बार अज्ञानता, अशिक्षा और उपभोक्ताओं की निष्क्रियता के कारण विक्रेता अधिक कीमत पर सामान बेचते हैं। कम कीमत का हमने देख लिया, दो कारण हो सकते हैं, डिस्काउंट जैसे वर्ड्स को यूज करें, विक्रेताओं को जो अपने उपभोक्ता हैं उनको आकर्षित करने के लिए कर रहे हैं, अगर वो अधिक पर बेच रहे हैं तो वहां क्या कारण है, वहां है अज्ञानता, अशिक्षा, मजबूरी भी हो सकती है। गांव में आप देखते हैं छोटे-छोटे स्टॉल्स होते हैं, शॉप्स होती हैं, जहां किसान मजबूरी में एमआरपी से ज्यादा पैसा देते हैं क्यों वो उधार में लेके जा रहे हैं, तो वहां पे जो रेट दुकानदार लगाता है वो लगाते रहता है, उनको बेचारों को क्या हो रहा है, उनकी मजबूरियां हो जाती हैं। तो ऐसे कई सारे कारण हैं जिनके द्वारा हम ये देखते हैं कि विक्रेता अपने सामान को अधिकतम मूल्य से भी अधिक एमआरपी पर, एमआरपी से भी अधिक मूल्य पर बेचते हैं। यदि उपभोक्ता समूह कीमत से संतुष्ट नहीं है तो अपने अधिकारों के तहत उपभोक्ता अदालतों में, चाहे वो राज्य स्तरीय हो चाहे राष्ट्रीय स्तर हो, वो वहां पर कंप्लेन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने ये देखा कि कैसे कम या अधिक में माल बेचा जाता है, ठीक है। साथ ही साथ हमने ये भी समझने की कोशिश की कि उपभोक्ता दलों का यहाँ क्या रोल होने वाला है। बच्चों इसके बाद में अगर हम बात करें अगले प्रश्न की तो वो ये रहा, लोग नागरिकों की समस्याओं जैसे खराब सड़कों या दूषित पानी और स्वास्थ्य सुविधाओं के बारे में शिकायत करते हैं, लेकिन कोई नहीं सुनता। कहाँ सुनते हैं, कितनी सारी कंप्लेंट्स हम डालते हैं, कोई नहीं सुनता ना। अब आरटीआई कानून आपको प्रश्न पूछने का अधिकार देता है, क्या आप इससे सहमत हैं? विचार कीजिए। देखो जैसा कि हमने आरटीआई के बारे में पढ़ा था भाई, 2005 में स्टेबल हुआ अक्टूबर में, और लगभग सारे सरकारी विभाग अपनी अपने विभाग की कार्यकलापों की सूचनाएं आपको प्रदान करेंगे। इसके अंदर ये ऐसा अधिकार हमें दे दिया गया, ठीक है। तो क्या आप ये समझते हैं कि भाई हमने इतनी कंप्लेंट्स डाली तो हम ये पूछ सकते हैं कि भाई हमारी कंप्लेन का क्या हुआ है, ऐसा पूछ सकते हैं? तो देखिए हाँ बिल्कुल पूछ सकते हैं। अगर हम सूचना के अधिकार की बात करते हैं तो हमें सरकारी संगठनों से हमारे लाभ से संबंधित प्रश्न पूछने का अधिकार ये प्रदान करता है और सरकारी विभागों के लिए निश्चित समय के भीतर जानकारी प्रदान करना अनिवार्य है, अन्यथा उपभोक्ता इसके खिलाफ शिकायत कर सकते हैं। और यहाँ पे आपने कई बार अखबार में पढ़ा होगा, न्यूज़पेपर्स में आप देख रहे हैं आए दिन कि उस अधिकारी पर सूचना नहीं देने के कारण इतना उसकी सैलरी काटी गई, इतना परसेंट उसको मुआवजा उस जो वादी है उसको देना पड़ा, ऐसे हम न्यूज़ कई बार पढ़ते हैं। तो ये जो अधिकार है ये हमें एक अधिकार दे रहा है आरटीआई कि आप अपनी जो समस्याएं हैं जिनको लेकर के आपने शिकायतें की हैं, आप उसका क्या प्रोसीजर है, क्या क्रियाकलाप उस पर चल रहे हैं, विभाग क्या कार्य कर रहा है उस पर, ये सब प्रश्न आप संबंधित विभाग से पूछ सकते हैं। तो बच्चों आज की कक्षा की अगर हम बात करें तो यहाँ हमने ये समझने की कोशिश की कि जो उपभोक्ता है उसके कौन-कौन से अधिकार हैं, उनको हमने विस्तार से समझने की कोशिश की। साथ ही साथ हमने ये देखा कि जो सूचना का अधिकार जो कि 2005 अक्टूबर में स्टेबल किया गया था इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, तो उसका वर्क क्या है और उसका प्रॉफिट हमें कहाँ देखने को मिलता है, एक पैकेट पर कौन-कौन की कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, ये इंफॉर्मेशन एक उपभोक्ता को कैसे लाभ पहुंचाती है, इन सभी बिंदुओं को लेकर के आज की कक्षा में हमने चर्चा कर ली है। आशा करता हूं कि आज के सभी टॉपिक्स आपको अच्छे से क्लियर हुए होंगे। तो प्यारे बच्चों देखते रहिए, सीखते रहिए। मिलता हूं आपसे अगली कक्षा में, तब तक के लिए धन्यवाद बच्चों।